हेलो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है सुनीतासिन चैनल में आज मैं अपने वीडियो में आपके साथ सेयर करने वाले हूं लड्डू की रेश्पी मखाने के लड्डू है जिसे आप इसली घर पे बना सकते हैं लड्डू बहुत ही टेस्टी होती है और आप इसे ब गुड्ड है चास्नी बनाने के लिए थोड़ी सी देशी खी चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं बेस को और अन करके अमने और इस्टी तरह से घरम कर लेते हैं कि कड़ाई अच्छी तरो से गरम हो चुकी है अब हमारे पार सफ्यतिल है इस में डाल देना है एक दो मिनू तिल को अच्छा से रोस्ट कर लिया हैं मैं भिए्ट लग बाल में निकाल लेते हैं अची तरह से गरम हैं तो अची तरह में ख़ा ने रहु हैं अच्छा करना है आप चाहे तो घीर डाले जें लेकिन घीर डालना है हम इसी तरह इसको से रोस्ट कर ले गई इसमें थोड़ा से क्रंची पन लाना है मीडिया माच कर देते हैं फूल प्रेंपनी करेंगे निलवा हमारे नीचे से जाएगे तो मीडिया माच में इसमें रोस्ट कर लेना है प्लेट में निकाल लिया है इसका हमें थोड़ा सा मोटा पाडर बनाना है पेश्ट बनाना है दरदरा किनम पाडर नहीं दरदरा करना है यह देखिए कितना क्रिस्पी पन हो गई है यह फूट नहीं रही है हमें इसी तरह का चाहिए मखाना रोष्ट करके चलिए बाले साफ़े पाले हम जो हमारे पास मुंख्फुली है इसको मिस्टर जार में मोटा दरदरा पीछ लेते हैं हमने मुंख्फुली को पिस्टर जार में मोटा दरदरा पीछ लिए पावडर नहीं बना है इस चीज का ख्या लखिए मखाने के लट्टू में कोई भी चीज पावडर नहीं चाहिए मुंख्फुली भी दरदरा चाहिए मखाने भी दरदर चाहिए की प्रोषिश का लेते हैं लटट बनाने की लटट बनाने की हमनी एक साफ सूतुर ताविल ने ले ली क्योंकि सिर्य कई रूस्थ को मखर ने हैं इसमें इसमीन ङाल यह इत्वर है इसरी में ढाल दीजाओ का है क़ाल को ढूत कर देदागर चाल का ठेश्ट लॉह यह होग मैं तरा से फेला देना कोई अबर्ता ले लेका लेक्ति करते हुए क्योंकि पर्द लेचे हैं अब तर्वा इस तरह से हमारे मखाने खेले भूल लेना है अब शायो को दर नालेते हैं आपने चार्म कोες सब्सक्राइब 쿠क कुटला है aware कि औरा टाल्स में अभूच से किसी सब्सक्राइब कोड़ी 550 स्भीति वद्द हम फी अखाने को रोस्त कि नहीं फूतन है में रहभी होती हिसे हिए आधे हम घुनी डाल देते हैं किया को मुलकुल नहीं ड़ात भी वैले मरुना अगवा में अधर के हैं मिल चुकी है अब इसे मीडियम आज भी हमें इस एक तार की चास्नी बना लेनी है चलाते हुए हमें एक तार की चास्नी बना लेते हैं गुड की चास्नी हमारी बनके रेडियो हो गए इसको आप कर दिया है इसे थोड़ी देर चलाते रहते हैं एक बार चेक कर लेते हैं हम कि अगर इस तरह से गुलड़ू बनने लगे गूर की जो ने चासनी में डाली थी तो समझ जाए आपकी चासनी रेडी है इस एक बार और चला देते हैं अब इसमें सबसे पाले हम मुखली के जो अपनी पीशा था दरदरा पीश इसको डाल दीजिए मिस्ट कर दीजिए अच्छी तरह से आप चाहें तो काजू बदाम भी डाल सकते हैं दरदरा पीश के देकि हमने काजू बदाम नहीं डाला है सब फिर तिल डाल देते हैं यह भी रोस्ट की हुई है अब इसमें हम मखाने डाल देते हैं मिस्ट कर दीजिए बहुत ही तेस्टी होती आप इसे जरूर बनाईएगा जरूर ट्राइगा बहुत ही अच्छी लगती है आप इसे ब्रत में खा सकते हैं कैम है इस तरह सकते हुए में सारे नुट मिस्ट करले मखने लगा धाले अच्छी तरह से देखें कि मात्रा बिल्कुल ज्यादा नहीं है की अब इसको हमें गरम गरम ही बनाना है ठोड़ा से हाथ में हमारे पार पानी है इसी प्ल성을ट सकते हैं शिसे छोटभ को चंद्ञבה बाइणा भनाने दरिक्षा फना दिश्टा हो जाएगा फिर इसके लड़्टू नहीं बनेंगे बहुत ज्याद कर हमाँ हाथ जल लए है पूरा सब पानी लगा लेते हैं इसलों से करते हुए हम सारे लड़्टू रेडी कर लेते हैं एक और करके में हम इस सारे लट्डू बना लिए कड़ाई को एक साइट राग देतें हैं लड्डू मारी रेडी हो गई यह बनके लेकिन हम इस इधन ठाण पर लेंगे तुछ इधने पर लागा देखेंगे लेकिन इस लड्डू को बनाते से में एक चीज़ का मैसा ख्यार ल बढ़ेगे हाथ में पानी लगा लेजिएगा इसे आप मारे लड्डू हाथ में चिपकेंगे नहीं हम आपको दिखा देते हैं यह देखिए अभी इसको बना कमने तुदंतर रखा लेकिन देखिए दिम टाइट हो गए हैं यह देखिए लड्डू बहुत ही टेस्टी होते है खासकर आप इसे ब्रत महाराम से खा सकते हैं क्योंकि इसमें हमने मखाना मुंपली डाला है और सफेतील डाला है आप इस लड्डू को जरूर बनाएगे जरूर ट्राइ करिएगा और हमें जरूर बताएगा आपको लड्डू बनाने के तरीका आपको कैसा लगा है अगर आ जादा लोगों से शेर करिएगा लाइक वाले बटन को जरूर प्लिक करिएगा अगर अब फ़र्ट बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब करिएगा आते रहेंगे मैंसे नहीं वीडियो लेखा विलते एक निस वीडियो है तर तक के लिए बाइब बाइ